Lalu ji जब bihar में पहली बैठक हुई थी तो वहां उन्होंने राहुल गांधी जी को दुल्हा घोषित कर दिया, जबकि आदरणीय हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी पहले से ही पूरे देश में महा अभियान चलाकर सभी विपक्षी दलों को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर लाने का प्रयास कर रहे थे।
जी। जी। जी।
तो सबसे पहला राजनीति तो Lalu जी ने नीतीश जी के साथ bihar में ही कर दिया। अब Lalu जी तो बोलने में बड़ा माहिर हैं और बोली के आधार पर ही bihar में इतने दिनों तक उनका शासन चला।
जी।
अब वो नरेंद्र Modi का नट्टी चापने जा रहे हैं, नरेंद्र Modi का नट्टी चापने जा रहे हैं।
जी।
तो फिर 2025 में चुनाव होने वाला है ना bihar में, किसका नट्टी कौन चापेगा उनको खुद पता चल जाएगा।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। कल और परसों Mumbai में इंडिया गठबंधन के तीसरे चरण की बैठक होनी है। हमारे साथ हैं bihar सरकार में पूर्व मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता इंजीनियर अजीत कुमार जी। सर, कल और परसों तीसरे चरण की जो विपक्ष की गठबंधन बना है उसकी बैठक होनी है। कहा जा रहा है कि इस बार प्रधानमंत्री को, विपक्ष की ओर से दावा किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री को इस बार हरा देंगे वो लोग।
देखिए, प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र Modi के बढ़ते कदम से देश का विपक्ष खासे परेशान।
जी।
इसका मूल वजह है कि इस गठबंधन में जितने लोग शामिल हैं उसमें अधिकतर नेता कहीं न कहीं बड़े स्कैंडल में फंसे हुए हैं।
जी। जी।
विभिन्न स्तर पर उनके खिलाफ जांच चल रही है। इन लोगों को लगता है कि यदि नरेंद्र Modi जी 2024 में रिपीट हो गए तो इन लोगों का खैर नहीं है।
जी।
इसीलिए ये लोग अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं। अब आप bihar के संदर्भ में देखिए, Lalu जी जब bihar में पहली बैठक हुई थी तो वहां उन्होंने राहुल गांधी जी को दुल्हा घोषित कर दिया, जबकि आदरणीय हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी पहले से ही पूरे देश में महा अभियान चलाकर सभी विपक्षी दलों को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर लाने का प्रयास कर रहे थे।
जी। जी। जी।
तो सबसे पहला राजनीति तो Lalu जी ने नीतीश जी के साथ bihar में ही कर दिया। और Lalu जी कभी नहीं चाहेंगे कि नीतीश जी देश का नेता बने। कोई भी बड़ा पॉलिटिशियन अपने से आगे किसी को नहीं बढ़ने देना चाहता है।
जी।
तो वो फॉर्मूला bihar में Lalu जी ने नीतीश कुमार पर फिट कर दिया है। अब बात रही ये महागठबंधन और ये इंडिया ये सब बिल्कुल फारस है, क्योंकि देश की जनता इस, इसमें जो लोग भी शामिल हैं उन सबको टेस्ट कर चुकी है।
जी।
और आज दुनिया के सामने जिस तरीके से आदरणीय नरेंद्र Modi ने भारत का एक दबदबा बनाया है, इससे सारा भारतवासी गौरवान्वित है।
जी। जी।
कुछ एक लोग जो धर्म संप्रदाय के नाम पर, अगरा पिछड़ा के नाम पर राजनीति करने वाले हैं, वही घबराहट में है और वही नरेंद्र Modi जी के खिलाफ बात करते हैं।
जी।
लेकिन मेरा दावा है कि देश का 75% मतदाता आज भी नरेंद्र Modi के कदमों का सराहना कर रहा है और आने वाले दिन में चुनाव के माध्यम से ये निश्चित रूप से 2024 में परिलक्षित होगा।
जी। आप नीतीश कुमार के नाम ले रहे हैं, लेकिन नीतीश कुमार तो लगातार दावा करते हैं कि हमारी कोई इच्छा नहीं है, हमारी इच्छा बस यही है कि देश के जितने भी विपक्षी दल हैं वो एकजुट हों, एक हो और नरेंद्र Modi को हराएं।
देखिए, ये नीतीश जी, चूंकि हम तो नीतीश जी के साथ काम किए हैं ना, नीतीश जी का शुरू से ये स्टैंड रहा है कि कुछ उनको अगर प्राप्त करना है तो ना नुकर करने का उनका शुरू से रहा है।
जी। जी।
तो नीतीश जी ऐसे भी समझ चुके हैं कि Lalu जी को रहते उनको कहीं कुछ मिलने वाला नहीं है। और नीतीश जी स्वयं उन्होंने कहा कि मेरा उम्र 73 वर्ष हो गया, अब आने वाला दिन हमारा नहीं है, युवा पीढ़ी का है।
जी।
तो नीतीश जी अब कै-, स्वयं स्वीकार कर लिए हैं, तो अब बात कहाँ आता है कि फिर से नीतीश जी को जिम्मेवारी दिया जाएगा। और ये जो महागठबंधन का जो ये बॉम्बे में ये एक जो पिकनिक पार्टी इन लोगों ने मनाने का जो निर्णय लिया और मना रहे हैं, देखिए यहाँ कुछ रिजल्ट बाल बांका ये नरेंद्र Modi का नहीं कर पाएंगे।
जी।
जितना ये लोग बैठेंगे उतना ही नरेंद्र Modi मजबूत होंगे, क्योंकि दुनिया जानती है कि नरेंद्र Modi ऐसा शख्सियत है जिसके हर एक कदम में देश की मजबूती, राष्ट्र कैसे गौरवान्वित हो इसके लिए काम करना, और भारत के एक-एक लोग कैसे अमन चैन शांति से इस देश में रहें, ये रहता है।
जी।
और ये लोग का एकमात्र मिशन है कि प्रधानमंत्री का कुर्सी कैसे हम हासिल कर ले, इसीलिए भागदौड़ ये कर रहे हैं। न इनका कोई एक नेता है, न एक कोई झंडा है, एकमात्र एजेंडा है कि 2024 में नरेंद्र Modi को प्रधानमंत्री नहीं बनने देना है। और आम जनता का एजेंडा है, आम मतदाता का एजेंडा है कि हर हालत में फिर से 2024 में भारत के प्रधानमंत्री के रूप में हमको नरेंद्र Modi को बैठाना है। तो अब समय कहाँ है, अब इनको पता चलिए जाएगा ना।
एक आखिरी सवाल है कि आप कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री का बाल भी बांका विपक्ष नहीं कर सकता, लेकिन Lalu यादव तो कहते हैं कि Mumbai की बैठक पर ही विपक्ष के जो लोग हैं प्रधानमंत्री के नट्टी पर चढ़कर उन्हें हराएंगे।
अब Lalu जी तो बोलने में बड़ा माहिर हैं, और बोली के आधार पर ही bihar में इतने दिनों तक उनका शासन चला।
जी।
अब वो नरेंद्र Modi का नट्टी चापने जा रहे हैं, नरेंद्र Modi का नट्टी चापने जा रहे हैं।
जी।
तो फिर 2025 में चुनाव होने वाला है ना bihar में, किसका नट्टी कौन चापेगा उनको खुद पता चल जाएगा। बीच के दिनों में, चूंकि मैं गांव में रहता हूं, बीच के दिनों में Tejashwi प्रसाद यादव के प्रति कुछ लोगों का एक विश्वास बढ़ा था, लेकिन जब से Lalu प्रसाद जी निकले हैं और इनका शुरू हुआ है ये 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 जुमलेबाजी और ये ये नाटकीय अंदाज, और जिस तरीके से bihar में अपराध, भाई भतीजावाद और जिस तरीके से bihar की दुर्गति इन लोगों ने कर दिया है, इससे फिर से जनता जगह पर चली गई है।
जी। जी।
और 2024 के चुनाव में bihar में खाता विपक्ष का नहीं खुलेगा और दूर दूर तक विपक्ष नहीं देखेगा।
जी।
और 2025 में तो इनको इस बार हम लोग पते चला देंगे कि, कि bihar का, का आम जनता का क्या सोच है, ये इनको पता चल जाएगा इस बार।
जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। यह bihar सरकार में पूर्व मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता इंजीनियर अजीत कुमार। दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।